Hello, welcome to our YouTube channel and our today's topic is nutrition in animals. ये हमारा part 3 है लाइफ प्रोसेस का, जो class 10th का है, और इसका part 1 और part 2 जरूर देख सकते हैं आप। चैनल को subscribe कर लीजिए अगर चैनल पर नए हैं तो, तो आप सारे हमारे वीडियोस देख पाएंगे, ठीक है। वैसे हम आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे, तो आप part 1 और part 2 जरूर देख लेंगे और इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाएंगे। इसके पहले पार्ट में हम पढ़ चुके हैं प्लांट में जो NUTRITION है वो किस टाइप का होता है और कैसे होता है। आज हम पढ़ेंगे एनिमल्स में। तो एनिमल्स मेनली कैसे होते हैं, हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, मतलब कि वो दूसरों पर डिपेंड रहते हैं अपने फूड के लिए। तो और एनिमल को जो require food and energy for their growth, multiplication and other biological activities. खाना का के लिए चाहिए रहता है उन्हें, अपनी एनर्जी के लिए, ग्रोथ के लिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए, और जो बॉडी में अदर बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ होती है उसके लिए हमें फूड चाहिए होता है, ठीक है। और वो इस फूड को कैसे ऑब्टेन करते हैं, एनर्जी, एनर्जी किससे ऑब्टेन करते हैं, फूड कंपोनेंट्स से। फूड कंपोनेंट्स में क्या क्या, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन्स, मिनरल, ये कैसे होते हैं, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल होते हैं और इनसॉल्युबल होते हैं वाटर में। तो अब इसको कैसे, अ, सिंपल मॉलिक्यूल में चेंज किया जाता है, तो अभी हम देखते हैं यहाँ पर कैसे बोल सकते हैं। और इस, ये सारी प्रोसेस क्या कहलाती है, ये सारी प्रोसेस क्या कहलाती है, डाइजेशन कहलाती है। डाइजेशन, डाइजेशन वर्ड से हम सभी परिचित हैं लगभग। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि एक ऐसी प्रोसेस जिसमें जो ला-, large insoluble complex molecule food of food material है उसको हम सिंपल और सॉल्युबल मॉलिक्यूल्स में चेंज कर दिया जाता है हमारी बॉडी के थ्रू, और इसे ही हम क्या बोलते हैं, डाइजेशन, ठीक है ना। क्या कहलाता है digestion? The process in which large insoluble complex molecule of food material get converted into simple and soluble molecule is called digestion, ठीक है। तीन टाइप का, थ्री टाइप का जो है NUTRITION एनिमल्स में पाया जाता है। एक और बात कहना चाहूँगी बीच में, अगर आप अपने नोट्स खुद बनाएंगे ज़्यादा बेहतर रहेगा, तो बेहतर होगा वीडियो को देखने से पहले ही आप कॉपी और पेन जरूर लेकर बैठें और अपने नोट्स खुद बनाएं। अब पढ़ते हैं फर्स्ट जो है NUTRITION एनिमल्स में कौन सा है, होलोजोइक, सेकंड सैप्रोजोइक और थर्ड पैरासिटिक। होलोजोइक जब भी सॉलिड फूड जो है इंजेस्टेड किया जाता है बाय द माउथ, मुंह के द्वारा, और डाइजेशन ऑफ फूड कैसे होता है, सबसे पहले इसमें कैसे होता है डाइजेशन ऑफ फूड, एब्जॉर्प्शन होता है, एसिमिलेशन प्रोसेस पूरी कंप्लीट होती है, इसे ही हम क्या बोलते हैं, होलोजोइक NUTRITION। और ये मेनली कितने एनिमल्स में पाया जाता है, ये इन सब बातों से आप परिचित हैं। हर्बीवोरस बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। हर्बीवोरस दे फीड, जो ग्रास ईटिंग है ना, कौन कौन से हैं, गॉट, शीप, जो भी ग्रास ईटिंग एनिमल्स हैं, ठीक है ना, हर्बीवोरस कहलाते हैं। तो इनमें इस तरह का जो NUTRITION है पाया जाता है। कार्निवोरस कैसे होते हैं, फ्लेश खाते हैं लायन टाइगर, ठीक है ना। They feed upon other living animals, जो क्या करते हैं अदर दूसरे लिविंग जो एनिमल्स होते हैं उन पर डिपेंडेंट होते हैं लायन टाइगर। और ओमनीवोरस कैसे होते हैं, तो दोनों पर डिपेंड होते हैं ना, प्लांट्स पर और एज वेल एज एनिमल्स। तो ये डॉग है, ह्यूमन बीइंग है, ये क्या होते हैं, ओमनीवोरस टाइप्स के होते हैं। तो अब सेकंड वाला जो टाइप है सेप्रोजोइक, इसमें क्या है, dead and decaying organic material पर डिपेंड होते हैं, जैसे इंसेक्ट, ठीक है ना। जब भी ऑर्गेनिज्म अपना खाना कहाँ से लेते हैं, डेड सड़े गले जो ऑर्गेनिक मटेरियल है, सड़े गले पदार्थों से अपना खाना जो है ग्रहण करते हैं। तो ऐसा जो NUTRITION है वो किस, किस टाइप का कहलाता है, सेप्रोजोइक। तो इसमें क्या आ गया आपका इंसेक्ट्स। थर्ड जो है पैरासिटिक, जब भी ऑर्गेनिज्म किस पर डिपेंड रहते हैं, अदर ऑर्गेनिज्म पर, उनके खाने के लिए, तो ये कैसा कहलाता है, पैरासिटिक टाइप का NUTRITION कहला जाता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे NUTRITION IN AMOEBA। तो अमीबा में किस तरह का पाया जाता है, होलोजोइक NUTRITION। सबसे पहले अमीबा में क्या होता है, या फर्स्ट स्टेप देखें अपन, तो अमीबा में क्या हो रहा है यहाँ पर, सेंस, ठीक है। यहाँ क्या हो गया, यहाँ पर ये सेंस हुआ खाने के लिए। फिर यहाँ पर अमीबा में स्यूडोपोडिया होते हैं, सराउंडेड द फूड, फूड को चा-, चारों तरफ से ये फूड के तरफ का सेंस हुआ। यहाँ पर क्या किया है, स्यूडोपोडिया ने सराउंड कर लिया, मतलब फुटपाथ बोलते हैं, जूते पैर जैसे ना अमीबा अपना शेप चेंज करता रहता है। तो स्यूडोपोडिया में यहाँ पर क्या किया, सराउंड कर लिया फूड को, ये देखिए ये फूड को सराउंड किया और इस फूड को फिर अब इनक्लोज कर लिया अंदर इन अ फूड वैक्यूल में, ठीक है ना। फूड वैक्यूल होते हैं अमी-, अमीबा में, तो यहाँ पर अंदर चला गया। एंजाइम्स जो होते हैं इसमें, enzyme from the cytoplasm are secreted into the food vacuole, ठीक है ना। एंजाइम यहाँ पर सिक्रेटेड होते हैं और फूड क्या क्या कर लिया जाता है अमीबा में, डाइजेस्टेड कर लिया जाता है और सॉल्यूबल मटेरियल्स कैसे क्या कर दिए जाते हैं, एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं और एसिमिलेटेड भी कर लिए जाते हैं। और जो अनडाइजेस्टेड वेस्ट है वो उसको क्या कर दिया जाता है, यहाँ से बाहर निकाला जाता है। तो इस तरीके से अमीबा में होलोजोइक NUTRITION जो है पाया जाता है। अब आगे देखते हैं इसमें क्या होता है। सबसे पहले अमीबा कैसा है, एनिमल है, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है जिसमें कोई डाइजेस्टिव सिस्टम भी नहीं होता, ठीक है ना। तो इसलिए इस टाइप के जो, अ, NUTRITION है, फूड इन, आर क्या क्या इंजेस्टेड थ्रू फेगोसाइटोसिस। अमीबा क्या करता है, फूड को engulf the food digestive tube के थ्रू, अभी हमने जैसे आपको बताया। तो यहाँ पर फूड मटेरियल कैसे कहाँ पर रीच हो गया, कैसे रीच हो गया फूड मटेरियल, कहाँ पर रीच हो गया था, फूड वैक्यूल्स में। फूड वैक्यूल्स में अभी हमने आपको दिखाया डायग्राम के थ्रू। और फिर क्या हुआ, इसको डाइजेस्टेड कर लिया गया वहाँ पर एंजाइम के थ्रू। इनसाइड जो सेल के अंदर जो यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, इसमें जितनी भी लाइफ की जो एक्टिविटी, एक्टिविटीज होती है वो सिंगल सेल के थ्रू ही इसमें होती है, ठीक है ना। तो एंजाइम जो होते हैं उन, उनके थ्रू क्या कर लिया जाता है, फूड को डाइजेस्ट कर लिया जाता है। और अदर जो एंजाइम है, ठीक है ना, enzyme are digestive juice Come out from the cell and here the process of digestion takes place. ठीक है, वहाँ से डाइजेस्टिव जूस जो है आते हैं, निकलते हैं बाहर और पूरी तरह से एसिमुलेट कर लिया जाता है। ये NUTRITION IN AMOEBA हो गया, ठीक है ना। अब हम पढ़ेंगे overview of the human digestive system. Human digestive system को अब हम पढ़ेंगे, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, नोट्स बिल्कुल प्रॉपर लिखिएगा, नहीं तो फिर से वीडियो को एक बार और देखकर भी आप नोट्स लिख सकते हैं, इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। यहाँ आप देख रहे हैं डायग्राम। तो सबसे पहले क्या है, ह्यूमन में भी क्या होता है, माउथ में सबसे पहले फूड कहाँ जा रहा है, माउथ में, देन इसोफेगस, फिर stomach, small intestine, large intestine, rectum and then जो वेस्ट मटेरियल है वो किसके थ्रू बाहर कर दिया जाता है, एनस के थ्रू बाहर कर दिया जाता है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं, इसको समझते हैं अच्छे से, ना। अभी तो हमने क्या किया है, ये ओवरव्यू देख लिया है, तो मुझे लगता है कि आप ये फ्लो, जो फ्लो चार्ट है इसको आप आराम से देख, देख के समझ जाएँगे कि इसके स्टेप बाय स्टेप अब हम इसको समझेंगे कि क्या है ये, ठीक है। तो देखते हैं अब हम सबसे पहले क्या है डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या है, बक्कल कैविटी। बक्कल कैविटी में कितने पार्ट्स हो गए हैं आपके, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए बक्कल कैविटी में, यहाँ बक्कल कैविटी क्या है, बाउंडेड टू जॉस, जो माउथ है हमारा, है ना, दो जॉस, टंग और टीथ इसमें होते हैं, जिब-, जुबान भी होती है और दांत भी होते हैं, और सलाइवरी ग्लैंड्स भी प्रेजेंट होती है। सलाइवरी ग्लैंड्स मतलब जो लार ग्रंथियाँ, हमारे माउथ में जैसे ही खाना जाएगा तो क्या होता है, लिक्विड एकदम आप खाने को चबाते हैं, च्यूइंग करते हैं, तो उसमें क्या हो जाता है, सलाइवरी ग्लैंड्स के थ्रू, जो सलाइवा के थ्रू जो, अ, यहाँ पर सलाइवा मिल जाता है ना, एमाइलेज और टाइलिन एंजाइम मिल जाते हैं सलाइवा के, अ, जरिए, ठीक है। और टंग कैसा है, मस्क्यूलर स्ट्रक्चर है, जीभ मस्क्यूलर है, यहाँ पर मिक्स हो जाता है सलाइवा विथ, और ये क्या कर देता है, फूड को सॉफ्ट और स्लिपरी बना देता है, स्लिपरी, स्लिपरी बना देता है। स्लिपरी मतलब चिकना हो जाता है ना खाना, अपन जैसे मुंह में खाते रहते हैं फिर एकदम से स्लिप हो जाता है फॉर च्यूइंग। टीथ हम, हम कैसे होते हैं, हेट्रोडोंट होते हैं। हेट्रोडोंट मतलब हमारे सारे दांत एक जैसे नहीं है, आप देखेंगे कोई सामने वाले दांत बड़े हैं, इधर वाले थोड़े शार्प हैं, पीछे जो है अलग हैं और बिल्कुल लास्ट में अलग है, ठीक है ना। इंसाइजर, कैनाइंस, प्रीमोलर्स और मोलर्स, ये इस तरह चार तर-, तरह के जो है ह्यूमंस में दांत होते हैं, हेट्रोडोंट होता है क्योंकि, है ना, ठीक है। अब इसके बाद हमने इसोफेगस में, ठीक है, इसके बाद आते हैं इसोफेगस क्या होता है, एक posterior extremity of the buccal cavity, यहाँ नेरो, ठीक है ना, कैसा होता है, नेरो शॉर्ट, अ, तरह का ये स्ट्रक्चर है, फेरिंग्स होता है यहाँ पर, और मस्कुलर लॉन्ग ट्यूब होती है यहाँ पर leading directly to the stomach, ठीक है, जो कहाँ पर जाकर मिलती है, डायरेक्टली स्टमक के थ्रू। जैसे ही खाना आप, अ, माउथ में लेंगे, सबसे पहले बक्कल कैविटी में टू जॉज है, ठीक है, समझ में आया आपको। वहाँ पर क्या है, टंग और टीथ है, यहाँ पर सलाइवरी ग्लैंड्स के थ्रू यहाँ पर एंजाइम्स मिल जाते हैं, हाँ, एमाइलेज और टाइलिन एंजाइम सलाइवा में होते हैं, मिल जाते हैं वो उसमें। उसके बाद अब आप देखेंगे थोड़ा सा पीछे जाएँगे ना, जैसे ही खाना पीछे गया पोस्टीरियर एक्सट्रीमिटी, तो डायग्राम में आप देखेंगे आप समझ जाएँगे। देखिए डायग्राम में यहाँ पर दिख रहा है आपको, है ना, फेरिंग्स है, यहाँ पर फेरिंग्स है और एक लॉन्ग जो है कैसी है, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, डायरेक्टली जो कहाँ पर मिल रहा है टू द स्टमक। इसको हम क्या बोलते हैं, इसोफेगस। और फूड क्या है, पास डाउन, नीचे की तरफ कैसे जाता है, इसोफेगस। इसोफेगस से होते ही क्या कहाँ पर जाता है, स्टमक में। No digestion takes place in oesophagus. Oesophagus में कोई डाइजेशन नहीं होता खाने का, ठीक है ना। यहाँ से केवल स्टमक तक जाता है, यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर कोई डाइजेस्टिव ग्लैंड ही नहीं होती, इसोफेगस में कोई भी डाइजेस्टिव ग्लैंड नहीं होती है, इसलिए खाने का डाइजेशन इसोफेगस में नहीं होता है। अब हम अगला पढ़ते हैं स्टमक। स्टमक कैसा होता है, एक लार्ज इलोंगेटेड सेक लाइक जो स्ट्रक्चर है, just under the diaphragm, diaphragm के ठीक नीचे होता है ये। और इसमें क्या होता है, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होती है, ठीक है ना। ज-, इससे हम गैस्ट्रिक ग्लैंड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, गैस्ट्रिक ग्लैंड। फिर अब इसके बाद क्या, इंटेस्टाइन। इंटेस्टाइन टू पार्ट्स में डिवाइडेड रहती है मैन की, स्मॉल और लार्ज, ठीक है। कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है, small intestine and large intestine. अब आगे आते हैं डाइजेस्टिव ग्लैंड के बारे में भी हमने बात की ना डायफ्राम में। तो द-, यहाँ पर कहते हैं थ्री पेयर्स होते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स के इन द बक्कल कैविटी में। बक्कल कैविटी में कितने पेयर्स होते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स के, थ्री। जो क्या करते हैं, सलाइवा सिक्रेट करते हैं सलाइवरी, ठीक है ना। अ, यहाँ पर सलाइवरी क्या है, यहाँ पर एमाइलेज और क्या करते हैं या फिर टाइलिन, ठीक है ना, एमाइलेज और टाइलिन। यहाँ पर आप एन की जगह एम कर लीजिएगा, है ना, A M Y L A C, amylase या फिर टाइलिन एंजाइम। और यहाँ पर क्या होता है, म्यूकस। आगे देखते हैं टाइलिन क्या करता है। यहाँ पर सबसे पहले आप टाइलिन क्या कर रहा है, यहाँ पर कन्वर्ट कर रहा है स्टार्च को शुगर में। टाइलिन एंजाइम का काम ही क्या है, स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट करना। लीवर जो है, liver is the largest gland. Liver कैसी है, सबसे बड़ी ग्लैंड होती है, situated in the upper part of the abdominal cavity. Abdominal cavity के सबसे ऊपरी पार्ट में जो, आ, सिचुएटेड रहती है। और इसमें कितने लोब्स होते हैं, टू लोब्स होते हैं। फंक्शन ऑफ लीवर क्या है, क्या है सबसे पहला फंक्शन क्या है, सीक्रेट करता है बाइल जूस को। लीवर का फंक्शन क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है फंक्शन ऑफ लीवर, तो इसको जरूर ध्यान से नोट कर लीजिएगा और याद भी कर लीजिएगा। सीक्रेशन ऑफ बाइल जूस, ठीक है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट काम क्या है लीवर का, बाइल जूस सीक्रेट करना। ये कैसा होता है, अल्कलाइन नेचर का होता है, डिक्रीज कर देता है एसिडिक इफेक्ट ऑफ फूड। खाने के जो एसिडिक इफेक्ट, अम्लीय प्रभाव को क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है, कम कर देता है। एक्सेस क्वांटिटी में जो ग्लूकोज है इन ब्लड में, उसको काय में कन्वर्ट कर देता है, ग्लाइकोजन में, और स्टोर हो जाता है वहां पर। कहाँ पर स्टोर होता है ये, लीवर में, ठीक है। लाइपेज इसमें होता है, तो क्या कर देता है, ब्रेक कर देता है फैट्स को, काय में ब्रेक कर देता है लाइपेज जो है।
फैटी एसिड्स में। और लीवर सेल क्या कर देती है? टॉक्सिक मटेरियल को डीएक्टिवेटेड कर देती है और हमारी बॉडी को क्या करती है? प्रोटेक्ट करती है। यहाँ पर क्या है? और स्टोरेज करता है ये विटामिन का, पर्टिकुलरली किसका? विटामिन ए का। और यहाँ पर क्या होता है? सिंथेसिस भी होता है आरबीसी का। तो ये हमने देखे लीवर के मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन। अब इसके बाद है पेंक्रियास। पेंक्रियास कैसा है? ये इरेगुलर होता है, इरेगुलर होता है। कैसे होता है? लाइट येलो कलर का दिख रहा है ना आपको, लाइट येलो कलर का जो ग्लैंड है यहाँ पर, ये लाइट येलो कलर का, ये क्या है? पेंक्रियास है। ये क्या करता है? पेंक्रियाटिक जूस को सिक्रेट करता है और इंसुलिन को कंट्रोल करता है, ठीक है ना। Insulin control the amount of glucose in the body. ये कौन सा क्या सिक्रेट करता है? इससे इंसुलिन का सिक्रेशन होता है, इंसुलिन का जो सिक्रेशन है होता है और ये कंट्रोल करता है amount of glucose in the body. अगर ये इसका डिस्टर्बेंस होता है तो शुगर का पूरा लेवल हमारी बॉडी में डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। पेंक्रियास। अब हम आ गए हैं किस पर? डाइजेशन प्रोसेस पर। अब डाइजेशन प्रोसेस हमारी, हमने पहले ही देखा है कि माउथ से सबसे पहले इंजेशन कैसे हुआ? माउथ से, ठीक है ना, बकल कैविटी में। यहाँ पर क्या है, सबसे पहले इंजेशन को देख लेते हैं, इंजेशन, ठीक है ना, ये इंजेशन है आपका। तो यहाँ पर क्या हो गया है, आप नोट करते जाइएगा, है ना, तो आपके लिए इजी होगा, अपनी लैंग्वेज में आप इसको नोट कर लीजिए। डाइजेशन कहाँ पर, क्या इंजेशन सबसे पहले कहाँ होगा, सबसे शुरुआती प्रोसेस जो है डाइजेशन की मतलब बोला है, तो यहाँ पर हम बक्कल कैविटी, यहाँ पर क्या होगा, जैसे ही खाना हमने लिया, खाने को क्या करेंगे आप, च्यूइंग करेंगे, किससे, ग्राउंड बाय टीथ, दांतों से, ठीक है ना, with the help of tongue, किसकी हेल्प से, टंग की हेल्प से करेंगे। और इसमें यहाँ पर क्या मिक्स हो गया है, सलाइवा, ये पहले भी हम पढ़ चुके हैं। और सलाइवा मिक्स हो गया है, सलाइवा में क्या एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। और ये खाना जब आप पूरा तरह से च्यूइंग कर लेंगे तो ये काय में कन्वर्ट हो जाता है, पेस्ट के फॉर्म में। और जो सलाइवा है इसमें क्या क्या मिक्स हो जाता है, सलाइवा के थ्रू एमाइलेज और टाइलिन एंजाइम जो है यहाँ पर क्या करते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं, स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम आ गए यहाँ पर डाइजेशन में, ठीक है। डाइजेशन में अब आ गए हैं आप, तो यहाँ पर क्या हो गया है, break down of complex organic, जैसा कि हमने देखा था कि डाइजेशन है क्या भाई, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को सिंपल कंपोनेंट में चेंज कर देना है ना, फिजिकल या फिर केमिकल, फिजिकल और केमिकल मीन्स से। तो क्या होता है, सबसे पहले डाइजेशन स्टमक में होगा, तो यहाँ पर क्या होगा, गैस्ट्रिक जूस जो है सीक्रेट होंगे गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के द्वारा और काय में मिक्स हो जाएंगे, खाने में। और जो गैस्ट्रिक जूस है उनमें क्या हो, गैस्ट्रिक जूस में क्या होता है, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है ना, एच सी एल होता है।
और इनऑर्गेनिक सॉल्ट होते हैं और एंजाइम भी होते हैं, ठीक है ना। जो क्या करते हैं, एंजाइम होते हैं जो क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं वॉल ऑफ स्टमक को, किससे, एसिड से, क्योंकि गैस्ट्रिक जूस क्या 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 होता है इसमें, एच सी एल, ठीक है ना। तो डायल्यूट एच सी एल क्या कर देता है, हमें खाने यहाँ पर खाना मिल गया, खाने के अंदर डायल्यूट एच सी एल क्या कर देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है बैक्टीरिया को। खाने के अगर किसी तरह से कोई बैक्टीरिया चला गया है फूड के थ्रू तो वो उसको क्या कर देगा, डिस्ट्रॉय कर देगा। और यहाँ पर क्या है, ठीक है ना, डिस्ट्रॉय कर देगा। और क्या करेगा, आल्सो कन्वर्ट इनएक्टिव, जो इनएक्टिव पेप्सिनोजिन है इनटू एक्टिव, एक्टिव में कन्वर्ट कर देगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, पेप्सिन। अब यहाँ पर गैस्ट्रिक जूस में कौन कौन से एंजाइम प्रेजेंट होते हैं, सबसे पहले पेप्सिन होता है, रेनिन होता है और लाइपेज होता है, ठीक है ना। और क्या क्या होता है, म्यूसिन होता है, ठीक है, म्यूसिन होता है। इसके बाद डाइजेशन कहाँ होगा, डाइजेशन प्रोसेस ही चल रही है अभी, है ना। सबसे पहले हमने स्टमक का पढ़ा है, अब हम क्या समझ रहे हैं, इंटेस्टाइन में, ठीक है ना। तो यहाँ पर इंटेस्टाइन में अब क्या हो गया, अब आप देखें इंटेस्टाइन में यहाँ पर कोई भी क्या होगा, डाइजेस्टिव जूस नहीं सीक्रेट होता, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, bile juice from gall bladder और गैस्ट्रिक जूस फ्रॉम पैंक्रियाज। यहाँ पर क्या होगा, जो बाइल जूस है कैसे आएगा, गॉल ब्लैडर से, और गैस्ट्रिक जूस जो है किससे आएगा, pancreas. Come out and mix with each other, सब एक दूसरे में मिक्स हो जाएँगे, ठीक है ना। अब ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से ये मिक्स हो गए। अब क्या होगा यहाँ पर, जो अब आप नोट करते जाइएगा, है ना, इतना अब मैं बोले, बोल रही हूँ आपको, नहीं तो इतना आपको ध्यान नहीं रहेगा, आप पॉज करके भी इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, अब आपका डाइजेशन हो गया, यहाँ पर इंटेस्टाइन तक हम पहुंच चुके हैं ना। तो बाइल जूस का, बाइल जूस भी यहाँ पर मिला हुआ है, तो बाइल जूस क्या करेगा यहाँ पर, क्या करेगा यहाँ पर, न्यूट्रलाइजिंग कर देगा एसिडिक इफेक्ट को, ठीक है। और बाइल जूस डिस्ट्रॉय कर देगा हार्मफुल बैक्टीरिया को भी जो प्रेजेंट है यहाँ पर, और उसके अलावा इमल्सिफिकेशन में भी हेल्प करेगा फैट्स के, ठीक है। अब लास्ट में जब हम जाएंगे तो यहाँ पर अब क्या देखा आपने, absorption, taking up digested molecule into the cells of the digestive tract, ये देखिए यहाँ पर। अब इसके बाद एब्जॉर्प्शन की जो प्रोसेस है वो आएगी यहाँ पर। तो जितने भी मोस्ट जो डाइजेस्टेड खाना है एब्जॉर्ब हो जाएगा किसके थ्रू, विलाई के थ्रू, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन में जो विलाइज हैं उन, उनमें, ठीक है ना, उनके थ्रू यहाँ पर पूरा खाना कैसा हो जाएगा, एब्जॉर्ब हो जाएगा, ठीक है ना, एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में। और जो, और उसके बाद क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगा डिफरेंट फूड मटेरियल का इस विलाई के थ्रू। तो सबसे पहले काय का एब्जॉर्प्शन करता है, कार्बोहाइड्रेट का, किस फॉर्म में करेंगे, ग्लूकोज के फॉर्म में, है ना, विलाई के थ्रू ही होने वाला है ये। और कहाँ पर एंटर हो जाएगा फिर ये जो ग्लूकोज है, ब्लड कैपिलरीज में, और उसके थ्रू पूरी बॉडी में जाएगा। सेम फिर क्या जाएगा, क्या जो प्रोटीन है वो किस फॉर्म में होगा? एमिनो एसिड फॉर्म में डायरेक्टली कहाँ पर चले मिल जाएगा? ये भी ब्लड में मिल जाएगा। फैट किस फॉर्म में मिलेगा? फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के फॉर्म में। और कहाँ चले जाएगा? Different parts of the body में थ्रू द ब्लड ट्रांसपोर्टेशन. किस खाना पूरा ब्लड के थ्रू ही जाने वाला है, ठीक है ना। फिर सॉल्ट का एब्जॉर्प्शन होगा, वो भी ब्लड के थ्रू ही चले जाएगा इंटेस्टाइन में। वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा, वो भी क्या हो जाएगा? मोस्टली एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर कहाँ पर होता है? लार्ज जो इंटेस्टाइन है उसमें होता है। अब ये सारी प्रोसेस हो गई। इसके बाद क्या होने वाला है यहाँ पर? एसिमिलेशन। जब एब्जॉर्प्शन हो गया, ठीक है ना, एब्जॉर्प्शन के बाद में क्या एसिमिलेशन होगा? किसका? Food in the form of liquid food material सब रिचेस कहाँ चले जाएगा? पूरी सेल्स में। On reaching the cells absorb हो जाएगा, मिक्स विथ प्रोटोप्लाज्म, जो प्रोटोप्लाज्म है उनके साथ मिक्स हो जाएगा, और which is diffuse by the blood cell. और इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? एसिमिलेशन। सरल लैंग्वेज में एक और बार बता देती हूँ जल्दी से, दो मिनट लेते हुए आपके, कि जो खाने का जैसे एब्जॉर्प्शन हुआ, ठीक है, लिक्विड फॉर्म में हो रहा है, सारी सेल्स में पहुंच जाएगा, और सेल्स के थ्रू क्या होगा? प्रोटोप्लाज्म में पहुंचेगा, ठीक है ना, और इसके थ्रू पूरी बॉडी ब्लड सेल्स में डिफ्यूज हो जाएगा, फैल जाएगा। अब इजेशन, इजेशन क्या है? अगर कोई वेस्ट रिमूवल, जो वेस्ट मटेरियल है वो किसके थ्रू बाहर निकल जाएगा? एनस के थ्रू बाहर निकल दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा हुआ NUTRITION। मिलेंगे फिर अगले टॉपिक में। आज का टॉपिक अच्छा लगा है, फटाफट लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आप सब्सक्राइब और शेयर करेंगे, शेयर करेंगे तो हमें भी प्रोत्साहन मिलेगा और हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लाएंगे। अगर इस टॉपिक में आपको कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। Thank you.